नमस्कार, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि पक्षी जो तार पर बैठे रहते हैं उनको करंट क्यों नहीं लगता, और पक्षियों में ही एक पक्षी होता है जो चमगादड़, वो कई बार आपको तार में लपटा हुआ मरा हुआ क्यों दिखाई देता है, इसके बारे में हम जानेंगे अच्छे से। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, कई बार आप लोगों ने अपने घर में भी देखा होगा, आप लोगों के यहाँ जो मिस्त्री या जो इलेक्ट्रिक का काम करते हैं वो आते हैं, वो कई बार नंगे हाथों से तार को छू लेते हैं, तार को जोड़ लेते हैं, उनको करंट नहीं लगता है ना। इसका क्या कारण है, ये सभी चीज़ों पर चर्चा करेंगे। और चमगादड़ फिर क्यों मर जाता है, वो भी एक पक्षी है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, आप सभी को पता होगा कि जो बिजली, कभी भी कोई बिजली लगती है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो, ठीक है, किसी तार में इलेक्ट्रॉन का फ्लो ही करंट कहलाता है, उसी से आपको करंट लगता है। और इलेक्ट्रॉन का फ्लो तब तक संभव नहीं है जब तक आपको उसको दो, एक फेज और एक आपका न्यूट्रल ना मिले। दो तार जब तक आपस में आप नहीं जोड़ोगे, आप लोग देखते होगे प्लग में, या फिर आप तीन वायर, तीन प्लग लगाते हो, तीन प्लग वाला होता है या दो वाला, ठीक है। तो जो दो वाला होता है उसमें एक होता है फेज, एक होता है न्यूट्रल, और तीन वाले में फेज, न्यूट्रल और ग्राउंड, ये तीन वायर होते हैं। जब तक आपको ये दोनों आपस में नहीं जोड़ेंगे, आप स्विच ऑन नहीं करोगे, ना आपका बल्ब चालू होगा, ना पंखा चलेगा, ना कोई भी चीज़। दो वायर आपस में जब तक नहीं जोड़ेंगे तब तक आपको या किसी को भी करंट नहीं लगेगा। पक्षियों के साथ भी ऐसा ही होता है, पक्षी जैसे जिस वायर पर बैठे रहते हैं वो दूसरे वायर से टच नहीं होते। साथ ही साथ उनके पाँव में भी, उनके पाँव और उनके ऊतक ऐसे बने होते हैं जो कि इंसुलेशन का काम करते हैं, याद रखिएगा, इससे भी उनको करंट नहीं लगता। यदि कोई पक्षी इन दोनों वायर से टच हो जाएगा तो वो ज़रूर, या फिर आप और हम, यदि आप और हम भी यदि हवा में हों और आप किसी भी एक तार को पकड़ लेंगे तो आपको करंट नहीं लगेगा। लेकिन आपको ये चीज़ हरगिज़ नहीं करनी है, क्योंकि अर्थिंग आपको कहीं से भी मिल सकती है। जो मिस्त्री लोग रहते हैं, जो लोग वो लोग करते हैं, वो भी डेंजर है, गलत काम करते हैं, ठीक है। कभी भी आपको बोलते हैं देखो जो स्विच ऑन करो, चप्पल पहन के ऑन करो, सूखा चप्पल हो, ठीक है, कोई भी ऐसी चीज़ छुओ इलेक्ट्रिक वाली, तो आप चप्पल पहन के काम करिए या फिर किसी लकड़ी के टेबल पर खड़े होकर काम करिए, बोला जाता है हमेशा। इसलिए पक्षियों को करंट नहीं लगता है। अब बात कर लेते हैं चमगादड़ की। आपने देखा होगा चमगादड़ हमेशा उल्टा लटकता है, चमगादड़ हमेशा उल्टा लगता लटकता है। यदि तार उसके बहुत नीचे भी हो, चमगादड़ के पंख जो होते हैं बहुत बड़े बड़े वो होते हैं, तो कई बार क्या होता है चमगादड़ दूसरे तार से भी टच हो जाता है और यहाँ पर उसकी जो है मृत्यु हो जाती है, क्योंकि उसको फेज और न्यूट्रल दोनों मिल जाता है, ठीक है, फेज और न्यूट्रल दोनों मिल जाता है, दोनों से टच हो जाता है, इसलिए चमगादड़ की मृत्यु हो जाती है और कई छोटे छोटे पक्षी इस कारण से बच जाते हैं। ये है आपके इसके पीछे की साइंस। लेकिन जो मैंने आपको बताया कि आप चाहो तो अकेले इस तार को भी अपने हाथ से छू सकते हो, ऐसा करके नहीं देखना है, ठीक है। ये सब चीज़ें गलत होती हैं। पूरे प्रिकॉशन के साथ कभी भी बिजली का कोई काम करिए तो पूरी प्रिकॉशन के साथ उसको करना चाहिए, ठीक है। चलिए मिलता हूं अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ अलग टॉपिक के साथ। यदि आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही आपको वीडियो अलग-अलग मिलते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।